किसान भाइयों नमस्कार। मैं वीएनआर रिसर्च सेंटर के आंवले के बगीचे में खड़ा हूँ, जहाँ पर हमारे पास में बहुत से मदर प्लांट्स का जर्म प्लाज्म उपलब्ध है और ये 2010 से 2015 के बीच में लगाए गए हैं पौधे। इन पौधों को लगाने का उद्देश्य यही है कि जिससे आपको जब भी आंवले की किसी प्रजाति के स्वस्थ पौधों की आवश्यकता हो तो हम इन वृक्षों से वो पौधे बना के आपको उपलब्ध करा सकें। वीएनआर के पास में इस समय 500 से अधिक जर्म प्लाज्म है फलों के, और इसका सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि किसानों को जगह-जगह भटक कर तरह-तरह के पौधों को एकत्र न करना पड़े। अधिक से अधिक फल वृक्षों को लगाने के लिए, फल वृक्षों का बगीचा लगाने के लिए यहाँ से पौधे आपको उपलब्ध किए जा सकें। आंवले की खेती की अगर बात करें या आंवले के फल की बात करें तो आंवले का फल कोरोना काल के बाद से दिन प्रतिदिन हम देख रहे हैं कि लोकप्रिय होता जा रहा है। इसकी मेडिसिनल वैल्यू और इसके जो प्रोसेस प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कैंडी की बात करें, मुरब्बे की बात करें या बहुत तरह की दवाइयों में भी आंवले का उपयोग किया जाता है, उसके बाद से इसकी मांग काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। हिंदुस्तान में अगर किसी संस्थान का नाम लें तो नरेंद्र देव कृषि विश्वविद्यालय ने आंवले के ऊपर में बहुत लंबे समय तक बहुत अच्छा काम किया है। डॉक्टर आर के पाठक के समय से या उसके बाद भी आंवले के ऊपर बहुत विशेष काम हुआ है और जिसकी वजह से आज हिंदुस्तान में आंवला फल के रूप में काफ़ी लोकप्रिय हुआ है और इसके पौधे सरलता से उपलब्ध होते हैं। यहाँ पर अगर वीएनआर में बात करें तो हमारे पास नरेंद्र देव कृषि विश्वविद्यालय का N A four, N A six, N A seven, N A ten, Chakaiya और Krishna varieties उपलब्ध हैं। सो आंवले के बगीचे में अगर आप देखिए तो आपको देख, देखेंगे कि यहाँ रेज बेड के ऊपर में पौधरोपण किया गया है और एक ड्रिप के माध्यम से इसमें सिंचाई और खाद का प्रबंधन किया जाता है। हम कोई भी बगीचा अगर लगाते हैं और पौधे के अनुकूल वातावरण बनाते हैं, पौधे का अनुकूल वातावरण का मतलब हुआ कि पौधे के आसपास अधिक नमी न रहे, पौधे में जितनी मात्रा में जल की आवश्यकता हो या खाद की आवश्यकता हो उसको उचित मात्रा में दे सकें, जिस समय वो आवश्यकता हो उस समय दे सकें। बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर लेबर का दबाव ना रहे कि लेबर है तो काम होगा, लेबर नहीं है तो काम नहीं होगा। ऐसी स्थिति में मैकेनाइजेशन हम लोग रिकमेंड करते हैं। मैकेनाइजेशन की प्रक्रिया के तहत अगर आप देखें तो ये 10 से 12 साल का बगीचा है और पूरी तरह आपको स्वस्थ दिख रहा है, सारे वृक्ष आपको हरे दिख रहे हैं, ठीक है, और जिसकी वजह से ये लंबे समय तक हम इससे पौधे बनाने की प्रक्रिया कर सकते हैं और साथ ही साथ इससे फल भी प्राप्त कर सकते हैं अगर हमारी ऐसी कोई भविष्य में आवश्यकता होती है तो।
सो मुझे उम्मीद है कि आंवले के फलों के इस बगीचे में बनाया हुआ वीडियो VNR Nursery के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप देखेंगे तो आपको आंवले के बारे में काफ़ी जानकारी प्राप्त होगी और इस जानकारी के माध्यम से भविष्य में जब भी आप कभी आंवले के बगीचे की बात सोचेंगे तो VNR Nursery से आप इन पौधों को प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।